Google यहाँ पे Google Search से भी बड़ी चीज यहाँ पर लाने वाली है। मतलब Google के लिए नंबर वन प्रायोरिटी हमेशा उसका सर्च रहता है, सबसे ज्यादा पैसा वो सर्च से कमाते हैं। लेकिन एग्जैक्टली पिछले एक साल से क्या हुआ, जब से Artificial Intelligence यहाँ पर आने लगी, खास तौर पे चैट जीपीटी आने लगा, और जब से बिंग के अंदर भी AI इंटीग्रेट हो गई, तब से लग रहा था Google इस चीज को यहाँ पे लूज कर रहा है। लेकिन आज के समय में Google ने एक ऐसी चीज निकाल दी जो शायद उसकी सर्च से भी ज्यादा बड़ी चीज हो सकती है। और यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ Gemini की। अब आज के समय में देखा जाए तो Gemini AI कुछ समय पहले आई थी, लेकिन अब क्या हो गया कि यहाँ पे जो Google असिस्टेंट होता था उसको भी खत्म करके उसे भी Gemini कह रहे हैं। एक साल पहले Google ने अपना Google bard निकाला था, जो कि एक chatbot था, जैसा आपको चैट जीपीटी देखने को मिलता है, उसका नाम भी Gemini यहाँ पे कर दिया है। यहाँ तक कि जो डुएट AI आती थी Google की, वो भी Gemini हो गई है। यानी कि Google हर तरीके से यहाँ पे Gemini के पीछे लगा हुआ है। लेकिन इसके बाद एक सवाल आता है कि आखिर Gemini में आखिर क्या है और ऐसा क्या हम यहाँ पे कर सकते हैं। देखो सिंपल सी बात है कि जैसे चैट जीपीटी था वो अपनी जीपीटी फोर जो कि एक लार्ज लैंग्वेज मॉडल है उसके ऊपर यहाँ पे काम करता था। अब देखा जाए तो जो उसका प्रीमियम वर्जन है वो महंगा था, और जो फ्री वर्जन है जीपीटी 3.5 पे बेस्ड है, उसके अंदर प्रॉब्लम ये थी कोई भी चीज अगर उसे पता नहीं होती थी ना तो वो हेल्यूसिनेट करता था और आपको कई बार गलत और फॉल्स इंफॉर्मेशन दे सकता था। ये एक सबसे बड़ी दिक्कत थी यहाँ पे। जीपीटी फोर के अंदर चीज को सॉल्व किया गया और आज के समय में देखा जाए तो जो Google bard होता है वहां पर भी आप Gemini को यूज कर सकते हैं। इसके साथ ही Gemini को यूज करने के लिए gemini.google.com आप यूज कर सकते हैं। प्लस यहाँ पे जो Google असिस्टेंट होता है उसके अंदर भी जो ऐप है वो Gemini की आ चुकी है। लेकिन इसके साथ ही क्लैरिफाई दे देना चाहता हूं कि Google ने जब यहाँ पे कुछ समय पहले Gemini का एक डेमो दिया था, वो देखा जाए तो थोड़ा सा ट्रू नहीं था, वहां पे काफी ज्यादा एडिटेड था, स्पीड फास्ट फॉरवर्ड की गई थी, कई जगह टेक्स्ट इनपुट दिए गए थे, लेकिन देखने सुनने में वो जो AI का जो डेमो था वो बहुत ज्यादा इंप्रेसिव था। लेकिन अगर वैसी भी कुछ फंक्शनलिटी ये लोग बिल्ड कर दे Gemini के अंदर तो एक बेटर चीज है। और बेसिकली Google के पास दो सबसे बड़े हथियार है। पहला हथियार है कि उसके पास डेटा बहुत ज्यादा है, लार्ज लैंग्वेज मॉडल को ट्रेन करने के लिए उसके बाद इंफॉर्मेशन है, उसके बाद यूजर बेस यहाँ पे बहुत ज्यादा है जिसका उसने पिछले एक साल में फायदा उठाया। पिछले साल यहाँ पे जब चैट जीपीटी बहुत तेजी से राइज हो रहा था तो Google ने कह दिया था कि Google के लिए एक अलार्मिंग सिचुएशन है जहां पे Google को यहाँ पे कुछ ना कुछ यहाँ पर करना पड़ेगा, तब जाके जो चैट जीपीटी जैसा कॉम्पिटिटर आ रहा है उससे यहाँ पे हरा सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पर जो बिंग के अंदर जब AI इंटीग्रेट हो गई, वो भी ओपन AI की चैट जीपीटी से इंटीग्रेटेड है, वो भी एक ऐसी चीज है जिसे यहाँ पे Google सॉल्व करना चाहता था। अब उसके बाद जो Gemini AI जो आज के समय में हम देखते हैं वो काफी ज्यादा इंप्रेसिव है। मतलब बात करें जाए तो फ्री वर्जन के हिसाब से अगर हम बात करें तो उसके अंदर आप काफी सारी चीजें कर सकते हैं। अगर आप इनकी वेबसाइट पे जाएंगे और अगर आप सिंपल लिख देंगे कि लेटेस्ट Tech न्यूज टुडे, अगर मेरे को सिर्फ आज की लेटेस्ट Tech न्यूज देखनी है, वो आपको चुटकी बजाती सारी चीजें एक एक लाइन में आपको दिखा देगा। लेकिन ये काफी इंप्रेसिव चीज है कि लगातार आपको जो AI रहती है वो कंसिस्टेंटली अपडेट कर रही है और अपने आप को पहले से ज्यादा इंप्रूव कर रही है। इवन काफी जगह जहां पे चैट जीपीटी थोड़ा सा मात खा जाता है, वहां पे जो Gemini AI है वो अच्छे तरीके से काम करती है। इवन आपको ये भी बता सकता हूं मैं कि यहाँ पे Gemini AI की जो स्पीड है वो अब थोड़े से इंप्रूव हो गई है। पिछले एक साल पहले जब Google का Google bard आया था तो यार वो काफी ज्यादा स्लो था, उसके अंदर रिस्पॉन्सिवनेस जो थी ना वो उतनी ज्यादा एफिशिएंट नहीं थी। AI की यहाँ पे खास बात इधर ये रहती है कि AI को आप जितना भी यहाँ पे यूज करते हैं ना उसकी परफॉर्मेंस यहाँ पे बेटर होती चली जाती है। और यही चीज Google ने करी और Gemini को पिछले एक साल में काफी अच्छा बनाया और आज के समय में देखा जाए तो एक बहुत ही अच्छा ऑल्टरनेटिव है यहाँ पे मार्केट में। लेकिन ये चीज सिर्फ Google की एक वेबसाइट तक लिमिट नहीं रहने वाली। आज के समय में Google अपने हर एक प्रोडक्ट में Gemini AI को इंटीग्रेट करने में लगी हुई है। यहाँ तक कि अगर नॉर्मल Google Search करेंगे तो आपको जनरेट का ऑप्शन आएगा, जिसके अंदर आप इसके जनरेटिव रिजल्ट्स को यहाँ पर देख सकते हैं। ये बिल्कुल वैसे जैसे बिंग की AI यहाँ पे काम करती है। इसके साथ ही Gemini AI अब सिर्फ chatbot बन के नहीं रह गया, यहाँ पे इमेजेस अगर आपको जनरेट करनी है आपसे टेक्स्ट प्रॉम्प्ट दे सकते हैं, यानी कि create an image of the next iPhone, तो वो आपको AI का यूज करके इमेजेस क्रिएट कर सकता है। हालांकि ये इमेजेस जो दूसरे AI टूल आते हैं, जैसे ओपन AI का टूल आता है डाल ई, उससे कंपेयर करें या फिर मिड जर्नी से कंपेयर करें, उसके सामने अभी भी थोड़ा सा फीका है, लेकिन फिर भी एक काफी रिस्पेक्टिव रिजल्ट्स यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात है फ्री ऑफ कॉस्ट है। और इसके साथ ही बात करें तो Gemini को AI को यहाँ पे रिलीज किया गया तीन फॉर्मेट में, एक नैनो है, एक प्रो है, एक अल्ट्रा है। नैनो वर्जन यहाँ पे रखा जाएगा आपके मोबाइल फोन और ऑन डिवाइस AI के लिए, यानी कि आज के समय में Technology आपको Google पिक्सल 8 और जो सैमसंग गैलेक्सी S24 है वहां पे देखने को मिलती है, जिसके अंदर कुछ चीजें ये AI आपके मोबाइल फोन के अंदर कर सकता है, लेकिन कुछ चीजें इसका यूज करने के लिए अभी भी इस इंटरनेट कनेक्शन की जरूरत पड़ती है। लेकिन AI के बारे में खास बात है कि जितना ज्यादा इसको टाइम दोगे, जितना ज्यादा इसे यूज करोगे, उतना ज्यादा बेटर होता चले जाएगा। और आने वाले समय में इसके फीचर और डिवाइस की कैपेबिलिटीज जब इंप्रूव होंगी तो इसके अंदर आपको और नई चीजें देखने को मिलेंगी। इवन ये चीज हार्डवेयर के ऊपर डिपेंडेंट है, तो मोबाइल फोन के अंदर जो प्रोसेसर होता है वो अगर इस चीज को सपोर्ट करता है तो इस चीज को लेके आप यहाँ पे आगे बढ़ सकते हैं। तो ये एक Gemini Nano AI का खेल है जो आपको Android फोन्स में यहाँ तो डेफिनेटली देखने को मिलेगा और ऑलरेडी शुरू हो गया, तो सिर्फ पिक्सल और सैमसंग तक नहीं रहेगा, सभी कंपनी ये Technology अपने मोबाइल फोन में कभी ना कभी लाएंगी। इसके बाद प्रो मॉडल आता है जिसके अंदर यहाँ पे इंटरनेट की कनेक्टिविटी की यहाँ पे से जरूरत पड़ेगी, जिसके अंदर ये इंटरनेट को एक्सेस कर सकता है ताकि आपको लेटेस्ट इंफॉर्मेशन यहाँ पे प्रेजेंट कर सके। इसके बाद एक एडवांस वर्जन भी क्रिएट किया गया है जो कि Gemini ultra के ऊपर बेस्ड है, जो कि ऑब्वियसली पेड होगा। और एक बात बता सकता हूं मैं आपको कि अगर कोई भी AI अगर आप पेड यहाँ पे यूज कर रहे हो तो आप मेक श्योर कीजिए कि उसका परफेक्टली यूज करते रहिए, क्योंकि ज्यादातर जो AI मार्केट में मौजूद है, चाहे हम चैट जीपीटी की बात करें, Google की Gemini की बात कर लें, चाहे बिंग की AI की बात कर लें, यहाँ पे 90% लोगों को ना पैसे देने की जरूरत नहीं है। आप फ्री में बहुत सारी चीजें कर सकते हो। चैट जीपीटी के अंदर बहुत सारी चीजें आप फ्री में कर सकते हो, आपको इसका प्रीमियम वर्जन लेने की जरूरत नहीं है। और जो काम आप प्रीमियम वर्जन में करना चाहते हो वो Google Gemini में यहाँ पे कर सकते हो। और इवन अगर आपको अगर और अच्छे फ्री टूल चाहिए तो एक और रिकमेंडेशन दे सकता हूँ, परप्लेक्सिटी डॉट AI, वो भी काफी अच्छी AI है जो कि चैट जीपीटी के ऊपर बेस्ड है, लेकिन आपको लेटेस्ट रिजल्ट्स प्रोवाइड कर सकती है। प्लस उसकी जो रिस्पॉन्सिवनेस है वो काफी जबरदस्त है, काफी जल्दी रिजल्ट क्रिएट कर सकती है, क्वेश्चन वगैरह आप आसानी से पूछ सकते हो। यानी कि सिंपल सी बात यह कि Artificial Intelligence का जो जमाना होता है आ चुका है और आज के समय में हम जितना ज्यादा उसे यूज करेंगे उतनी ज्यादा यहाँ पे आपकी मदद करेगा। आप कहीं पर भी बैठे हो, स्टूडेंट हो, काम कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, Artificial Intelligence का यूज करने लग जाओ। अगर आप जितना ज्यादा उसे यूज करोगे, सीखोगे, उसके टूल्स यूज करोगे, आपकी जो डेली लाइफ है वो बेटर होगी। इवन जो वर्क होता है वो भी आपका काफी ज्यादा ईजी हो जाएगा कंपेरेटिवली। आपका काम आसान बनाने के लिए यहाँ पे AI रखी गई है। अभी मैंने Google की Gemini के बारे में बात करा, चैट जीपीटी एक AI यहाँ पे देखने को मिलती है, इसके साथ ही परप्लेक्सिटी एक AI है। इसके साथ ही यहाँ पर मैं आपको बता सकता हूँ कि एक इंडिया का खुद का भी लार्ज लैंग्वेज मॉडल है जो कि आने वाले समय में आएगा, जो कि कृत्रिम नाम का है। उसको भी यहाँ पे टेस्ट करना है मेरे को कि एग्जैक्टली वो कितना एफिशिएंट है, क्योंकि उसकी खास बात यहाँ पर एक की गई है कि वो इंडियन कंटेक्स्ट में इंडियन रीजनल लैंग्वेजेस के ऊपर ट्रेन किया है उन्होंने उसे। उसके अंदर फायदा ही रहेगा कि आप जो चीज पूछेंगे वो आपको रीजनल लैंग्वेजेस में आंसर दे सकता है, जैसे हिंदी, पंजाबी, मराठी, इन भाषाओं में आपको एक देखने को मिलेगा, जो कि काफी इंप्रेसिव लगता है। और हाँ, ये बात है कि चैट जीपीटी भी सारे काम कर सकता है, लेकिन वहां पे वो इंग्लिश में काम करता है, उसके बाद उसे ट्रांसलेट करके देता है। लेकिन यहाँ पे नेटिवली वहां पे काम करेगा, तो वो भी एक इंटरेस्टिंग चीज है कि वो वहां पे कैसे काम करती है। लेकिन अगर हम बात करें तो Google की जो Gemini AI है ना, उसका रिजल्ट यहाँ पे काफी अच्छा देखने को मिल रहा है और मैं भी पिछले एक दो दिन से उसे यूज कर रहा हूँ। हाल ही में जो Gemini का जो Google असिस्टेंट को जो रिप्लेस किया वो अभी आप यहाँ पे नहीं है, कुछ लोग उसको यूज कर रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे जब अवेलेबल हो जाएगी, हर एक फोन में आने लगेगी। तो यार कुछ यूज केस तो यहाँ पर मैंने आपको बता दिए। बाकी अगर आप लोगों ने यूज किया है तो आप उसे कैसे यूज करते हो, इवन किन चीजों के लिए आप यूज करते हो ना, ये बात नीचे कमेंट में जरूर बताइए। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.